નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો. આપણે ચિડિયાઘર કી સૈર પાઠ પાંચ એમાં સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નો જોતા હતા. हमने गीता ने किसे पत्थर बना बताया? तो इसका जवाब लिखा था कि गीता ने किसको पत्थर बताया? तो गीता ने कछुए को पत्थर बताया। प्रश्न, स्वाध्याय का प्रश्न एक में सवाल कौन सा है? पांचवा है कि गीता ने किसे पत्थर बताया? तो गीता ने कछुए को पत्थर बताया। अब है आगे का प्रश्न, कछुए का रक्षक क्या है? रक्षक, उसका रक्षण कैसे होता है कछुए का? उसका रक्षक क्या है? तो कछुए का रक्षक क्या है? उसका खो, खोल है, यानी कि उसके बाहर का आवरण, कछुए का आवरण। कछुए का रक्षण आवरण या खोल भी कहा जा सकता है। अब सातवां प्रश्न कौन सा है? विदेशी पक्षी का नाम क्या था? विदेशी पक्षी का नाम क्या था? विदेशी पक्षी कौन सा था? तो विदेशी पक्षी का नाम कातुआ था अथवा कातुआ यानी काकातुआ भी कहा जा सकता है।
सबसे बड़े पक्षी का नाम लिखिए। तो हमने पाठ में देखा कि सबसे बड़ा पक्षी कौन सा है? तो शुतुरमुर्ग। सबसे बड़ा पक्षी शुतुरमुर्ग है। सबसे बड़ा पक्षी कौन सा है? शुतुरमुर्ग। सबसे बड़ा पक्षी शुतुरमुर्ग है। अब स्वाध्याय के आठ सवाल, आठ प्रश्न हो गए। अब प्रश्न दो, उसका उदाहरण के अनुसार रेखांकित शब्दों की जगह उचित शब्द रखकर वाक्य पूरा कीजिए। तो उसमें हमें उदाहरण दिए हैं, उदाहरण दिए हैं, यह हम देखते हैं। तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि उदाहरण के अनुसार रेखांकित शब्दों की जगह उचित शब्द रखकर वाक्य पूर्ण कीजिए। पेड़ पर बंदर लटक रहा है। तो यहाँ पे बंदर ये पुरुष जाति को दर्शाता है। पुल्लिंग और स्त्रीलिंग, लिंग परिवर्तन करना है। यहाँ पे शब्द है उसे खाली जगह में उसका लिंग परिवर्तन करके लिखना है। यहाँ हाथी है, ऊँट है, मोरनी है, પછી शेर है, तो उसका लिंग परिवर्तन करके यहाँ पे वाक्य लिखना है। इसमें बंदर यह पुरुष जाति को दर्शाता है और बंदरिया यह स्त्री जाति को। तो पुल्लिंग यानी के पुल्लिंग का स्त्रीलिंग करना है और स्त्रीलिंग का पुल्लिंग। पेड़ पर बंदर लटक रहा है, पेड़ पर बंदरिया लटक रही है। अब क्या है, तालाब में हाथी नहा रहा है, तालाब में हाथी नहा रहा है। तो हाथी यह पुल्लिंग शब्द है, पुरुष जाति को दर्शाता है, यह पुल्लिंग है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, स्त्रीलिंग करना है उसका। हाथी तो उसका स्त्रीलिंग क्या होता है, हाथीनी। तो यहाँ पे तालाब में हाथीनी। तालाब में हाथीनी नहा रही है। तालाब में हाथीनी नहा रही है। अब है रेगिस्तान में खाली जगह दौड़ रही है। इधर क्या है? रेगिस्तान में ऊँट दौड़ रहा है। तो ऊँट का क्या करना है? स्त्रीलिंग, यानी ऊँट का स्त्रीलिंग क्या होता है? ऊँटनी। हाथी तो हाथीनी, ऊँट तो ऊँटनी। तो रेगिस्तान में ऊँटनी दौड़ रही है। रेगिस्तान में ऊँटनी दौड़ रही है। अब जंगल में खा, जंगल में मोरनी नाच रही है। मोरनी तो उसका लिंग परिवर्तन क्या होता है? यहाँ पे मोरनी है, यहाँ पे ऊँट तो ऊँटनी होता है, पर यहाँ पे मोरनी है, तो मोरनी का क्या होगा लिंग परिवर्तन? मोर। तो जंगल में मोर नाच रहा है, जंगल में मोर नाच रहा है। इसके नीचे है पिंजरे में शेर दहाड़ रहा है। शेर, तो शेर का क्या होता है लिंग परिवर्तन? शेरनी। तो पिंजरे में शेरनी दहाड़ रही है। यानी कि पुल्लिंग का स्त्रीलिंग करना है और स्त्रीलिंग का पुल्लिंग। हाथी तो हाथीनी, ऊँट तो ऊँटनी, मोरनी मोरनी तो मोर, शेर तो शेरनी। इसी तरह से लड़का तो लड़की, लड़का तो लड़की, पुरुष तो स्त्री। इसी तरह से हम स्त्रीलिंग पुल्लिंग कर सकते हैं। माता तो पिता। अब क्या है, नीचे दिए गए जंगल के दृश्य का वर्णन कीजिए। यह जंगल का दृश्य है, यह जंगल का दृश्य है। तो जंगल के दृश्य का हमें वर्णन करना है। जंगल के दृश्य का हमें वर्णन करना है। तो यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है? जंगल का वर्णन करना, तो यह चित्र दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे जंगल में बहुत सारे यहाँ पे पेड़ दिखाई दे रहे हैं ना। जंगल में बहुत सारे पेड़ दिखाई दे रहे हैं। बंदर पे, पेड़ पे क्या बैठा है? यहाँ पे बंदर। यहाँ पे क्या है? यहाँ पे बंदर बैठा है। पेड़ पर यहाँ पे बंदर बैठा है। और क्या बह रहा है यहाँ पे?
यहाँ एक झरना बहता है। यहाँ क्या बह रहा है? एक झरना झरना बह रहा है। तो झरने में क्या तैर रही है? बतख। झरने में बतख तैर रही है और झरने में हिरन पानी पी रहे हैं। झरने में हिरन पानी पी रहे हैं। और यहाँ पे क्या है? झरने के, झरने में हिरन पानी पी रहे हैं और झरने के दूसरी ओर क्या है? हाथी है। झरने के दूसरी ओर हाथी दिखाई दे रहा है और हाथी के नज़दीक ही खरगोश है। સસલું એટલે કે खरगोश। हाथी के नज़दीक ही खरगोश दिखाई दे रहा है। और यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है? शेर। तो यहाँ पे शेर पत्थर के नीचे बैठा है। शेर पत्थर के नीचे बैठा है। जंगल में यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है? यहाँ पे हरी घास दिखाई दे रही है। और आकाश में पक्षी, यह क्या है? पक्षी है। आकाश में पक्षी उड़ रहे हैं। तो यह पूरे जंगल का मनोहर दृश्य है। सभी प्राणी है। इसके नीचे क्या है? तो चित्र के आधार पर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। रिक्त स्थानों की पूर्ति यानी कि खाली जगह पुरवानी। तो चित्र के आधार पर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। यह चित्र देखकर यहाँ पे खाली जगह भरनी है। तो एक खाली जगह जोर से गरजा। तो गरजता कौन है? शेर। खाली जगह जोर से गरजा। तो कौन जोर से गरजा? शेर। शेर। दूसरा क्या है? चिड़ियाघर में एक सींग वाला खाली जगह था। तो एक सींग वाला क्या था? यह है एक सींग वाला गेंडा। एक सींग वाला क्या है?
गेंडा। एक सींग वाला गेंडा है। इसके नीचे क्या है? तालाब में खाली जगह तैर रही थी। तो तालाब में क्या तैर रही थी? तालाब में बतख। यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है? तालाब में मछलियाँ और बतख तैर रही थी तो यहाँ पे बतख है। तो तालाब में बतख तैर रही थी। यहाँ पे क्या है? हरियल खाली जगह टें टें करता था। तो हरियल तोता, हरियल तोता, हरियल तोता टें टें करता था। हरियल तोता टें टें करता था। अब इसके पीछे क्या है? तो चित्र पहचान कर आयत में से उनका हिंदी नाम ढूंढकर लिखिए। यह चित्र पहचानना है। यहाँ पे जो चित्र दिया है सामने, वह पहचानना है और इस कोष्टक में जो नाम दिए हैं, यहाँ पे कोष्टक में यहाँ पे नाम दिए हैं, तो कोष्टक में से ढूंढकर यहाँ खाली जगह में लिखना है। तो पहला क्या है? यहाँ पे यह क्या है? शेर। तो कहाँ लिखा है? यहाँ पे लिखा है। यहाँ क्या है? शेर। यह क्या है? मूंगफली। क्या है? मूंगफली। तो कहाँ पे लिखा है? यहाँ पे नीचे मूंगफली यहाँ पे लिखा है, मूंगफली। यहाँ पे क्या है? केला है। यहाँ पे क्या है? केला। यहाँ पे गेंडा। क्या है? यहाँ पे दिखाई दे रहा है कोष्टक में गेंडा। यहाँ पे क्या है? भालू। भालू। यहाँ पे क्या है? मछली है। क्या है? मछली।
अब यहाँ पे सामने, यहाँ पे क्या है? यह क्या है? मगर है। तो कहाँ पे लिखा है? यह मग लिखा है मगर। मगर। अब क्या है? गोरैया। यह है गोरैया। यहाँ पे क्या है? तोता है, यह लिखा है। नीचे क्या है? मोर। तो यहाँ पे लिखा है मोर। यहाँ पे क्या है? शुतुरमुर्ग। यहाँ पे शुतुरमुर्ग। और यह है हाथी। यहाँ पे क्या है? हाथी है। अब है भाषा सज्जता। शब्दकोश में शब्दों को एक निश्चित क्रम में रखा जाता है। शब्दकोश में शब्दों को ढूंढने का तरीका आगे दिया गया है। शब्दकोश में ही हिंदी वर्णमाला का क्रम हम देखते हैं ना, अ आ इ ई उ ऊ, પછી ए ए ओ औ अम अह। यहाँ पे इसी तरह व्यंजन, स्वर और व्यंजन भी दिए कि क ख ग घ च छ ज झ ट ठ ड ढ ण त थ द ध न प फ ब भ म य र ल व श स ह। इसी तरह से। तो हिंदी वर्णमाला का क्रम लिखना है, यानी कि બારાક્ષરી। હવે આપણો અહીં સમય પૂરો થાય છે.